नमस्कार दोस्तों, Career with Ashutosh channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। वो खबर है Bangladesh की प्राइम मिनिस्टर का एक स्टेटमेंट, जिन्होंने कहा है कि America यह चाहता है कि Bangladesh से कुछ हिस्सा काटकर एक अलग ईसाई देश बना दिया जाए। तो दोस्तों ये खबर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और चूंकि भारत का पड़ोसी देश है Bangladesh, जो भारत के साथ सबसे बड़ी स्थलीय सीमा साझा करता है, इसीलिए हमारे News बहुत ज़्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। ठीक है, तो पूरा विस्तार से चर्चा करेंगे। जल्दी से चलिए एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए, लिंक को कॉपी करके शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को बेल आइकन पे ऑल दबाइए, और करंट इश्यूज की पूरी प्लेलिस्ट मैंने बना दी है जो आपके लिए दोस्तों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसमें जाइए प्लेलिस्ट सेक्शन में, करंट इश्यूज को सेलेक्ट करिए, पूरे वीडियोस को देख डालिए। सभी बर्निंग टॉपिक्स मैंने कवर किए हैं जो आपके सिविल सेवा की परीक्षा के लिए, upsc के लिए, यूपीपीसीएस के लिए, अदर स्टेट पीसीएस के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी और सभी परीक्षाएं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। यह News आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Bangladesh Myanmar को तोड़कर नया देश बनाएगा America, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ये रेवोल्यूशन जो है ये Bangladesh की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना ने किया है। ठीक, क्या है पूरा मामला चलिए देखते हैं। उससे पहले महत्वपूर्ण News, UPPCS 2024 की भर्ती दोस्तों सबसे बड़ी हो सकती है अब तक के इतिहास की, 2018 के बाद की सबसे बड़ी भर्ती हो सकती है। 850 से अधिक पद होने की संभावना है। और याद रखिएगा इसकी तैयारी दोस्तों एग्जाम प्रारंभिक परीक्षा का अक्टूबर में होना संभावित है और उसके 3 से 4 महीने बाद आपकी मेंस की एग्जाम हो सकती है। तो मी प्री और मेंस की इंटीग्रेटेड तैयारी करने के लिए दोस्तों हमारे Career with Ashutosh application पर विजेता बैच चल रहा है दोस्तों, जिसमें हम लोग प्री का कंप्लीट सिलेबस करा रहे हैं, कंप्लीट मेंस का सिलेबस करा रहे हैं, और कैसे करा रहे हैं ये भी देखिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। लाइव क्लासेस के माध्यम से पीडीएफ नोट्स हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, आंसर राइटिंग की सेपरेट क्लासेस हैं और एसे राइटिंग की सेपरेट क्लासेस हैं, फ्री मेंटरशिप है और इस कोर्स की वैलिडिटी एग्जाम तक है, मेंस 2024 तक। जल्दी करिए, इनरोल कराइए और सिलेक्शन की दिशा में एक कदम आगे बढ़ाइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है आपके लिए। ठीक, चलिए अब दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये Bangladesh की प्राइम मिनिस्टर हैं। Bangladesh को काटकर ईसाई देश का पूरा प्लान है, ये ऐसा कह रही हैं। और ये इन्होंने अभी क्यों कहा, ये क्या है, ये एक प्रश्न दोस्तों इनसे निश्चित तौर पर पूछा जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो बात बता रही हैं ये पहले की है, लेकिन इन्होंने इसे रिवील अभी किया है, ये इंपॉर्टेंट बात है। क्लियर? चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं News क्या है। News ये है कि Bangladesh को काटकर एक स्वतंत्र क्रिश्चियन देश, ईसाई देश बनाने का ऑफर शेख हसीना के व्हाइट मैन वाले खुलासे से सनसनी। मतलब इन्होंने ये कहा कि Bangladesh को काटकर एक अलग ईसाई देश बनाने की प्लानिंग थी और ये इन्होंने खुलासा किया है। ये इस खुलासे से बहुत बड़ी सनसनी और बहुत बड़ी खबर हो गई है। ये अपने आप में बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, क्योंकि Bangladesh का कोई भी हिस्सा अगर काटा जाएगा तो भारत के पास ही होगा दोस्तों, निश्चित रूप से भारत के एकदम पास में नया देश क्रिएट होगा अगर होता भी है तो, ठीक है। और भारत का बहुत बड़ा योगदान है दोस्तों Bangladesh की मुक्ति में, आप सबको पता है। Bangladesh की स्थापना कराने में भारत का बहुत बड़ा योगदान है, अगर आप लोगों को पता हो, नहीं पता है तो मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा। क्लियर? ठीक है, चलिए अब दोस्तों देखिए, ये भारत का मानचित्र है, आप सबको पता होगा ये 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं भारत में। और Bangladesh की लोकेशन की बात करें तो this is the location of Bangladesh, आप सभी लोग देख सकते हैं। और Bangladesh दोस्तों यहां पर है और चार हजार छियानवे किलोमीटर, याद रखिएगा चार हजार छियानवे किलोमीटर की स्थलीय सीमा भारत के साथ साझा करता है, जो सबसे बड़ी स्थलीय सीमा है जो भारत अपने किसी भी पड़ोसी देश से साझा करता है। क्लियर? ठीक है, याद रखिएगा। और यहां पर याद रखिएगा ये बे ऑफ बंगाल एकदम दोस्तों बंगाल की खाड़ी के जस्ट ऊपर दोस्तों आपका Bangladesh यहां पर देखने को मिलता है। क्लियर? पहले ये Bangladesh और ये पाकिस्तान, ये पूरा ही भारत में था दोस्तों, आप सबको पता है उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जब पार्टीशन हुआ तो ये पाकिस्तान, पश्चिमी पाकिस्तान और ये पूर्वी पाकिस्तान हो गया था, और पूर्वी पाकिस्तान बाद में स्वतंत्र होकर Bangladesh हुआ। क्लियर? ठीक है दोस्तों, यहां तक तो सबको पता। चलिए अब यहां Bangladesh का कौन सा हिस्सा काट कर बनाने की प्लानिंग है इसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है, मैप में दिखाऊंगा आपको। यहां पर देखिए शेख हसीना जी ने क्या कहा है, Bangladesh को तोड़ने की साजिश हो रही है और उन्होंने कहा कि Bangladesh Myanmar को तोड़कर ईस्ट तिमोर जैसा ईसाई देश बनाने की कोशिश है दोस्तों, साजिश की जा रही है, ये हम ऐसा कह रही हैं। क्लियर? ठीक है, चलिए अब ईस्ट तिमोर क्या है ये भी आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, तो इसको, इसको भी दिखाऊंगा, परेशान नहीं होना है, वेट करिए, वीडियो को अंत तक देखिए। चलिए अब देखिए Bangladesh के प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि सात जनवरी के चुनाव के लिए उन्हें ऑफर दिया गया था। सात जनवरी को जब चुनाव थे तो उनको ये ऑफर दिया गया था कि अपने देश के अंदर एयरबेस बनाने की छूट देती हैं तो बिना किसी परेशानी के चुनाव करवाने दिया जाएगा। मतलब वो ये कह रहे हैं कि उनको ये ऑफर दिया गया था कि अगर अपने देश में वो एयरबेस बनाने की छूट देती हैं तो उन्हें शांतिपूर्ण चुनाव कराने दिए जाएंगे। ये व्हाइट मैन का मतलब क्या है, ये USA की ओर इशारा कर रही है, ध्यान रखिएगा। मतलब यूएस जो है एयरबेस बनाना चाह रहा है Bangladesh में। क्लियर? शेख हसीना ने ऑफर देश देने वाले देश या शख्स का नाम तो नहीं बताया, लेकिन उन्होंने दावा किया कि यह प्रपोजल एक व्हाइट मैन की तरफ से आया था। मतलब ऑब्वियसली ये it is none other than the America, आप सबको समझ में आ रहा होगा। ठीक, पीएम हसीना ने कहा कि वह देश और विदेश हर जगह लड़ाई लड़ रही हैं और Bangladesh से अलग एक नया देश बनाने की साजिशें अभी भी जारी हैं। मतलब Bangladesh को काटकर एक अलग देश बनाने की साजिश अभी भी जारी है, वो ऐसा कह रही हैं। उन्होंने यह बात बोली है दोस्तों, क्यों बोली है, क्यों? क्योंकि ऐसा उदाहरण वो दे रही हैं ईस्ट तिमोर का। ईस्ट तिमोर कहां पर है ये भी देखिए, पूर्वी तिमोर की तरह ही Bangladesh चट्टोग्राम और Myanmar के कुछ हिस्सों को बंगाल की खाड़ी में बेस के साथ लेकर एक ईसाई देश बनाएंगे, ऐसी प्लानिंग है। मतलब Bangladesh का कुछ हिस्सा, उसके बाद Myanmar का कुछ हिस्सा और बंगाल की खाड़ी का कुछ हिस्सा लेकर एक बेस बनाने की प्लानिंग है। मतलब वो जो देश होगा उसमें बेस होगा बेसिकली, और वो क्या होगा, अमेरिकन बेस होगा, ऐसा इनका इशारा है दोस्तों। ये बात आप लोग ध्यान रखिए, क्लियर। चलिए इसके बाद दोस्तों साल 2009 से Bangladesh पर शासन कर रही हैं छिहत्तर वर्षीय हसीना। जनवरी में एक तरफा चुनाव में उन्होंने कुल मिलाकर पांचवा कार्यकाल हासिल किया दोस्तों। अब तक का पांचवा कार्यकाल उन्होंने हासिल किया है, बहुत बड़ा टेन्योर है इनका, वेरी इंपॉर्टेंट, जिसका पूर्व प्रधानमंत्री खालिदा जिया के नेतृत्व वाली विपक्षी Bangladesh नेशनलिस्ट पार्टी ने बहिष्कार किया था। मतलब इस चुनाव का बहिष्कार किया था किसने, विपक्षी पार्टी ने। ये सीधे सीधे यहां पर आपको मैं बता रहा हूं, क्लियर, ठीक है। अब देखिए Bangladesh के किस हिस्से को काटकर अलग देश बनाने की प्लानिंग है, तो यहां पर मैं आपको बता रहा हूं और दिखाऊंगा भी मैप के माध्यम से, ठीक है। वॉशिंगटन की नजर कई वर्षों से बंगाल की खाड़ी में मौजूद एक छोटे से द्वीप पर है, इसका नाम है सेंट मार्टिन। क्या नाम है दोस्तों? तो सेंट मार्टिन द्वीप है। यहां पर USA की नजर बहुत पहले से है, America यहां पर बेस बनाने की प्लानिंग में है, ये बात ध्यान रखिएगा। जो Bangladesh के सबसे दक्षिणी भाग का हिस्सा है, Bangladesh के सबसे दक्षिणी भाग का हिस्सा है दोस्तों, याद रखिएगा। केवल तीन किलोमीटर क्षेत्रफल वाला यह द्वीप जो है कॉकस बाजार टेकनॉफ प्रायद्वीप से लगभग 9 किलोमीटर दक्षिण में है, ठीक है, लगभग 9 किलोमीटर दक्षिण में है कॉकस बाजार से, टेकनॉफ प्रायद्वीप से, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज है। और 3 किलोमीटर क्षेत्रफल में केवल ये आपका फैला हुआ है। इट इज बहुत छोटा जगह है दोस्तों, और ये बेस के लिए सबसे उपयोगी होता है दोस्तों, किसी भी बेस के लिए सबसे उपयोगी होता है। जितना ज्यादा छोटा होगा उतना ज्यादा डेंस होगा, उतना फायदेमंद होता है, क्लियर, कॉम्पैक्ट होगा। Bangladesh एयरफोर्स के स्क्वाड्रन लीडर, लीडर रिटायर्ड जो है सदरुल अहमद खान ने स्पुतनिक इंडिया से कहा कि Bangladesh तब तक समर्थन देने के लिए तैयार है जब तक वह शांति रक्षा अभियानों, मानवीय सहायता और सैन्य अभ्यास तक सीमित है। मतलब Bangladesh तब तक सहयोग देगा किसके लिए, वैश्विक शांति रक्षा अभियानों में, मानवीय सहायता में, सैन्य अभ्यासों में। यहां तक बात कोई समस्या नहीं है Bangladesh को, लेकिन अगर हमारी संप्रभुता से खिलवाड़ कर किया जाएगा तो हम इसे कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे। यहां पर इन्होंने एकदम स्पष्ट रूप से कहा दोस्तों, ठीक। उन्होंने बताया कि America लंबे समय से सेंट मार्टिन द्वीप पर नौसैनिक अड्डा स्थापित करने की मांग कर रहा है। मतलब America बेसिकली नेवल बेस बनाने की प्लानिंग कर रहा है दोस्तों, ये बात याद रखिएगा, it is very very important. और कहीं ना कहीं दोस्तों ये चाइना को काउंटर करने के लिए भी है, लेकिन ये भारत के लिए भी एक चिंता का विषय है, यह भी बात ध्यान रखना होगा हमें, क्लियर, ठीक है। Bangladesh ऐसी महत्वाकांक्षाओं की निंदा करता है जो हमारी संप्रभुता को नष्ट करें और दक्षिण एशिया की शांति और स्थिरता को प्रभावित करेंगी।
Bangladesh सीधे सीधे कह रहा है कि ये हमारी संप्रभुता को चुनौती है और स्वाभाविक सी बात है दोस्तों, अगर यहाँ नेवल बेस बनेगा तो Bangladesh की संप्रभुता को चुनौती मिलेगी और भारत के लिए भी कहीं ना कहीं सतर्क रहने की आवश्यकता अब हो गई है दोस्तों। क्यों? क्योंकि इतना करीब अगर नेवल बेस बनता है America का तो एक चिंताजनक विषय है। क्लियर? यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये आपका क्या है, मैंने आपको सेंट मार्टिन आइलैंड दिखाया है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और सेंट मार्टिन आइलैंड जो है ये आपका बंगाल की खाड़ी में है, आप देख सकते हैं, it is Bay of Bengal, Bay of Bengal, ठीक है। ये आपका क्या है, दो भाग में देखिए बटा है, उत्तर पारा और दक्षिण पारा, आप देख सकते हैं। क्लियर? ये छोटा सा है, तीन किलोमीटर क्षेत्र में है, फैला हुआ है, ठीक है। और कॉकस बाजार से नौ किलोमीटर दक्षिण में मैंने आपको पहले ही दिखा दिया, ठीक है। आप देख सकते हैं, जिन्होंने नहीं देखा हो एक बार देख लीजिए। कॉकस बाजार टेकनाफ प्रायद्वीप से लगभग नौ किलोमीटर दक्षिण में स्थित है, यह मैं आपको दिखा चुका हूं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर Bangladesh के मानचित्र में देखिए तो यहाँ पर आपका कहाँ पर है, तो it is located somewhere like this. ये आपका Bangladesh है, Bangladesh की राजधानी ढाका है, ठीक है। ये चिटगोंग है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे आपका सेंट मार्टिन है जो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर, it is very very important. ये सेंट मार्टिन आइलैंड आप देख सकते हैं यहाँ पर, और ये देखिए Myanmar, ये आपका दोस्तों क्या है, ये जो बॉर्डर है सेंट मार्टिन द्वीप बंगाल की खाड़ी में स्थित है और इधर आपका Myanmar है। क्लियर हो गया, ठीक है। तो Bangladesh के एकदम दक्षिण में, एकदम दक्षिण में आप देख रहे हैं यहाँ पर तीन किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला ये सेंट मार्टिन द्वीप है जो आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक, क्लियर। चलिए अब यहाँ पर देखिए एक और मानचित्र आपके सामने शो किया मैंने। यहाँ पर आप देख सकते हैं बंगाल की खाड़ी में ये सेंट मार्टिन द्वीप है, ठीक है। ये उत्तर पारा और ये दक्षिण पारा मैं आपको पहले ही दिखा चुका हूं। और ये देखिए this is the location Saint Martin द्वीप का, जो मैंने आपके सामने पिछले मैप में भी दिखाया था और यहां पर भी दिखा रहा हूं। क्लियर। चलिए अब दोस्तों देखिए यहां पर शेख हसीना क्या क्या रही हैं। Bangladesh के अखबार द डेली स्टार की रिपोर्ट के मुताबिक रविवार को शेख हसीना ने कहा कि अगर मैं किसी खास देश को Bangladesh में एयरबेस बनाने की अनुमति देती तो मुझे कोई समस्या नहीं होती, ठीक है। हालांकि उन्होंने उस देश का नाम नहीं बताया जिन्होंने उन्हें यह पेशकश की थी, लेकिन इस बात पर जोर दिया कि प्रस्ताव एक श्वेत व्यक्ति की ओर से आया था। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा, शेख हसीना जी ने क्या बोला है यहाँ पर कि Bangladesh में एयरबेस बनाने की अनुमति देती तो मुझे कोई समस्या नहीं होती। एयरबेस बनाने में देने में हमें कोई समस्या नहीं है, यहाँ पर Bangladesh के पीएम कह रही हैं। लेकिन नेवल बेस बनाने में, नौसैनिक अड्डा बनाने में हमें समस्या है। ये हमारी संप्रभुता को सीधे तौर पर चुनौती होगी और भारत के लिए भी क्या है, कहीं ना कहीं दोस्तों एक सतर्क रहने की घंटी बज चुकी है, क्योंकि चाइना भी धीरे धीरे अपना इन्फ्लुएंस अब यहां पर बढ़ा रहा है। क्लियर।
Bangladesh के संस्थापक और पहले राष्ट्रपति जो थे दोस्तों शेख मुजीबुर रहमान की बेटी हैं शेख हसीना, याद रखिएगा शेख मु-, शेख मुजीबुर रहमान की बेटी हैं शेख हसीना। और यह प्रस्ताव एक श्वेत व्यक्ति की ओर से आया था। उन्होंने ये बोला, ऐसा लग सकता है कि इसका लक्ष्य केवल एक ही देश है, लेकिन ऐसा नहीं है, मैं जानती हूं कि वे और कहां जाने का इरादा रखते हैं। मतलब उन्होंने डायरेक्टली ये भी कह दिया कि इसका लक्ष्य केवल Bangladesh नहीं था, वो कहां और भी जा सकते हैं ये भी मेरे को अच्छे से पता है। ठीक है, वो कह रही हैं ऐसा लग सकता है कि इसका लक्ष्य केवल एक ही देश है अर्थात Bangladesh है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप लोग समझिए, मैं जानती हूं कि वे और कहां जाने का इरादा रखते हैं, उनका इंडिकेशन कहीं ना कहीं Myanmar की ओर है दोस्तों, इस बात को आप लोग समझना पड़ेगा। क्लियर? ठीक है, उन्होंने कहा कि यही वजह है कि उनकी अवामी लीग पार्टी के नेतृत्व वाली सरकार हमेशा संकट में रहती है और अभी और परेशानी होगी, लेकिन इस पर फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है, उन्होंने कहा। क्लियर? यहां पर दोस्तों देखिए, तभी सत्ता में आऊंगी जब लोग चाहेंगे, वो सीधे सीधे बोल रही है। ठीक है, इन्होंने बोला कि मैंने साफ तौर पे कहा है कि मैं राष्ट्रपिता बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की बेटी हूं, हमने मुक्ति संग्राम जीता है, मतलब Bangladesh को आजाद कराने में शेख मुजीबुर रहमान का बहुत बड़ा योगदान है, Bangladesh के राष्ट्रपिता कहलाते हैं और उनकी बेटी हैं ये, और मैं देश का कोई हिस्सा किराए पर लेकर या किसी को सौंप कर सत्ता में नहीं आना चाहती। इन्होंने सीधे तौर पर कहा कि मैं देश का कोई हिस्सा किराए पर ना देकर ना कुछ भी कॉम्प्रोमाइज करके सत्ता में वापस आना चाहती हूं। एकदम क्लियर कट बात इन्होंने यहां पर कह दी है। ठीक है, ना तो किराया देकर हम कोई हिस्सा ना तो किराए पर देंगे और ना ही कोई हम क्या करेंगे, कॉम्प्रोमाइज करेंगे सत्ता में वापस आने के लिए। यहां पर इन्होंने स्पष्ट रूप से कहा मुझे कोई अन्य देश और सत्ता की जरूरत नहीं है दोस्तों, यहां पे स्पष्ट रूप से ये कह रही हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि वह तभी सत्ता में आएंगी जब लोग चाहेंगे, और अगर वे उन्हें प्रधानमंत्री के रूप में नहीं देखना चाहते तो वो सत्ता में नहीं भी आएंगी। एकदम स्पष्ट बात है, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। क्लियर? बंगाल की खाड़ी और हिंद महासागर में ट्रेड और कॉमर्स प्राचीन काल से चल रहा है दोस्तों, और बंगाल की खाड़ी और इंडियन ओशन में ट्रेड और कॉमर्स प्राचीन काल से चल रहा है दोस्तों, और इसीलिए दोस्तों विश्व की शक्तियों के लिए ये क्या है, अधिकार के लिए, वर्चस्व की लड़ाई के लिए ये केंद्र रहता है इंडियन ओशन। याद रखिएगा, हमेशा से रहा है दोस्तों, आज से ही नहीं। ईस्ट इंडिया कंपनी और, और यूरोपीय कंपनियों के आगमन का काल हम लोगों ने पढ़ा है दोस्तों। स्पेक्ट्रम की प्लेलिस्ट बनी हुई है, चैनल पर जाइएगा देखिएगा, उसमें यूरोपीय कंपनियों के आगमन के 4 से 5 वीडियो हैं, मैंने पूरे डिटेल में पढ़ा है, उसको पढ़ लीजिएगा। ठीक है, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। इस जगह पर कई लोगों की नजर है, इस जगह पर कोई विवाद नहीं है और किसी का कोई झगड़ा नहीं है, और मैं ऐसा होने भी नहीं दूंगी, इन्होंने एकदम स्पष्ट रूप से कहा है। क्लियर? ठीक है, चलिए इसके बाद दोस्तों सरकार गिराने की भी साजिश हो सकती है दोस्तों। यहां पर यह बोल रही हैं कि सरकार गिराई भी जा सकती है। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार को गिराने की साजिशें रची जा रही हैं, उन्हें वही नतीजे भुगतने होंगे जो उनके पिता शेख मुजीबुर रहमान ने झेले थे। एकदम स्पष्ट रूप से उन्होंने देखिए आक्षेप लगाया है और उन्होंने कहा कि साजिशों से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, वह कभी भी दबाव के आकर नहीं झुकती हैं दोस्तों। मतलब उन्होंने कहा कि दबाव कितना भी हो लेकिन मैं झुकूंगी नहीं किसी भी स्थिति में। क्लियर। बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान की 15 अगस्त 1975 को उनकी दो बेटियों को छोड़कर परिवार के ज्यादातर सदस्यों की हत्या कर दी गई थी और उस वक्त शेख हसीना विदेश में थी। मतलब जो बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान थे उनके परिवार में 15 अगस्त 1975 को दो बेटियों को छोड़कर और सबकी हत्या कर दी गई थी और उस वक्त शेख हसीना जो थी वो विदेश में थी। इस बात को ध्यान रखना है और नोट करने वाली बात है। क्लियर। उन्होंने कहा कि Bangladesh उन देशों से कुछ भी नहीं खरीदेगा जिन्होंने उस पर प्रतिबंध लगाए हैं। मतलब उन्होंने स्पष्ट रूप से कह दिया है कि जो Bangladesh पर प्रतिबंध लगाएगा Bangladesh उससे कुछ भी नहीं खरीदेगा। एकदम स्पष्ट बात है, कोई दो राय नहीं है। क्लियर? ठीक है। और अब उन्होंने कहा था शुरू में मैंने आपको बताया कि ईस्ट तिमोर की तरह ईसाई देश बनाने की प्लानिंग है, तो ईस्ट तिमोर क्या है चलिए देख लेते हैं। ठीक, ईस्ट तिमोर को तिमोर लेस्ते के नाम से भी जानते हैं। ये एक ईसाई बहुल देश है। ईस्ट तिमोर 16वीं शताब्दी से पुर्तगाल का उपनिवेश था। ये पुर्तगाल का उपनिवेश था और कई शताब्दियों तक पुर्तगाली शासन के अधीन रहा। ध्यान दीजिएगा, साल 1975 में पुर्तगाल ने ईस्ट तिमोर को आजाद कर दिया और कुछ ही दिनों के बाद ईस्ट तिमोर पर इंडोनेशिया ने कब्जा कर लिया और अपना 27वां राज्य घोषित कर दिया। मतलब पहले पुर्तगाली शासन था 16वीं शताब्दी से, ध्यान दीजिएगा पुर्तगाल का उपनिवेश था। 1975 में पुर्तगाल ने इसे आजाद किया, लेकिन फिर इंडोनेशिया ने उस पर कब्जा करके अपना 27वां राज्य से बना लिया। क्लियर? उस दौरान इंडोनेशिया ने स्वतंत्रता आंदोलन को कुचलने की भी खूब कोशिश की। इंडोनेशिया ने भी बहुत कोशिश किया स्वतंत्रता आंदोलन को कुचलने का और आखिरकार 1999 में इंडोनेशिया ईस्ट तिमोर में जनमत संग्रह करने पर सहमत हो गया। इंडोनेशिया एग्री हो गया कि वहां पर रेफरेंडम होना चाहिए, जनमत संग्रह होना चाहिए कि वो लोग क्या चाहते हैं, वो लोग कहाँ का कैसा हिस्सा चाहते हैं, किस देश में शामिल होना चाहते हैं, किस स्वतंत्र रहना चाहते हैं, उस पर जनमत संग्रह हुआ और साल 2002 में ईस्ट तिमोर एक स्वतंत्र देश बन गया और 21वीं शताब्दी में आजाद होने वाला पहला और एशिया का सबसे नया देश है दोस्तों ईस्ट तिमोर। और ये एक ईसाई बहुल देश है, ये धर्म के आधार पर इसका भी गठन हुआ है। क्लियर? सिमिलरली इसी पैटर्न पर दोस्तों याद रखिएगा Bangladesh से काटकर एक अलग देश बनाने की बात हो रही है, यहाँ पर शेख हसीना जी कह रही हैं। ठीक, इसके बाद दोस्तों ईस्ट तिमोर का लोकेशन आप देख लीजिए, यहाँ पर आपका ईस्ट तिमोर है, आप सभी लोग देख सकते हैं। ठीक है, आप सभी लोग देखिए, this is the East Timor, यहाँ पर आपको मैप में मैंने दिखाया है। क्लियर? स्पष्ट रूप से ऑस्ट्रेलिया से थोड़ा सा ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर आसियान कंट्रीज हैं और प्रशांत महासागर है, पैसिफिक ओशन है। पैसिफिक ओशन में आपको यहाँ पर ये आइलैंड्स छोटे छोटे देखने को मिलेंगे। यहीं पर आपका ईस्ट तिमोर भी है जो ईसाई बहुल देश है। इसके बाद दोस्तों ईस्ट तिमोर थोड़ा सा और आपको दिखा रहा हूं मैं अच्छे से मैप में, ये है ईस्ट तिमोर, आप देख सकते हैं जो मैंने आपका यहाँ पर डार्क किया है आपके सामने ताकि आपको और स्पष्ट हो जाए। दिस इज ऑस्ट्रेलिया, आप देख सकते हैं, और ये आपका क्या है दोस्तों, ये इंडोनेशिया है। दिस इज इंडोनेशिया। यहाँ पर वर्ल्ड मैप में देखिए, ये यहाँ पे जो गोला है ये आपका ईस्ट तिमोर है। क्लियर। इसके बाद थोड़ा सा और मैंने क्या किया है, एक और मैप आपको दिखाया ताकि और क्लोजअप में आप लोग देख सकें। यहाँ पर आप देख सकते हैं दिस इज इंडोनेशिया, ये आप देख रहे हैं, ठीक है। और ये आपका इसी को दिखाया गया है यहाँ पर जूम करके। ये आपका ऑस्ट्रेलिया है, दिस इज ऑस्ट्रेलिया, या इसे ओशिनिया कहते हैं। बेसिकली ओशिनिया है, ओशिनिया का ही हिस्सा ऑस्ट्रेलिया है। तो ऑस्ट्रेलिया मेन द्वीप, बड़ा द्वीप है, तो इसलिए ऑस्ट्रेलिया भी कभी-कभी कहते हैं ओशिनिया को। तो ऑस्ट्रेलिया के जस्ट ऊपर और इंडोनेशिया के जस्ट नीचे, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। दिस इज ईस्ट तिमोर या तिमोर लेस्ते आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, और ये तिमोर सी भी है, क्लियर। और ये आपका इंडोनेशिया है, क्लियर। इंडोनेशिया का 27वां राज्य था, बाद में इसे स्वतंत्र करके 2002 में क्या किया गया, एक ईसाई बहुल देश तिमोर लेस्ते का गठन किया गया, ठीक। आप सभी लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आपको एकदम स्पष्ट रूप से 27वां राज्य बताया था, 2002 में यह स्वतंत्र हो गया। आप सभी लोग दोस्तों यहाँ पर इसको देख पा रहे होंगे, क्लियर, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको न्यूज़ क्लियर हो गया होगा। और अब देखते हैं भविष्य में जो भी वीडियो होगा, जो भी न्यूज़ होगी उस पर मैं एक वीडियो बनाऊंगा, अपडेट करूंगा। लेकिन आईआर के लिए, जीएस पेपर 2 के लिए ये न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर। ये आईआर के लिए, जीएस पेपर 2 के लिए ये न्यूज़ आपकी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पर लिख के बता दे रहा हूँ, जो लोग upsc की तैयारी कर रहे हैं और यूपीपीसीएस या अन्य राज्य लोक सेवा आयोग के पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उसमें जीएस पेपर 2 में आईआर एक पोर्शन होता है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, उसके लिए ये न्यूज़ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत का पड़ोसी देश है, भारत के साथ सबसे बड़ी स्थलीय सीमा भी साझा करता है Bangladesh. अब आपके लिए एक क्वेश्चन है, ऐसे कौन-कौन से भारतीय राज्य हैं जो Bangladesh के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं? कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। थैंक यू। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही एक नई वीडियो में कल। Thank you very much, best of luck.